जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपके अपने Amrit Sadhana भक्ति चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम उन्हीं कामों के बारे में आप लोगों को बताएंगे जो आपको नहीं करने चाहिए, क्योंकि अगर ये कार्य आप लोग जाने अनजाने करते हैं तो आपके जीवन में गरीबी हमेशा बनी रहती है। दोस्तों हमारे धर्म ग्रंथों के अनुसार दीपावली का पर्व एक ऐसा समय होता है जिसमें हम लक्ष्मी माता की कृपा प्राप्त करने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं और इसमें सफल भी हो जाते हैं। तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि दिवाली के दिन आपके सभी प्रयास संपूर्ण फल को प्राप्त करते हैं। दोस्तों शास्त्रों के अनुसार वैसे तो माता लक्ष्मी अपने भक्तों पर अपनी कृपा हमेशा बनाए रखती है, लेकिन कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिनको करने से माता लक्ष्मी हमसे नाराज हो जाती है, वो बहुत जल्दी रूठ जाती हैं। दोस्तों दिवाली के अवसर पर हम आपको ऐसे ही कुछ विशेष कार्यों के बारे में बता रहे हैं जिनको आपको नहीं करना चाहिए। इनके करने से लक्ष्मी माता नाराज हो जाती है। दोस्तों जो लोग इन कार्यों को करते हैं लक्ष्मी माता उनके घरों में कभी नहीं ठहरती, क्योंकि वो लोग हमेशा गरीब बने रहते हैं। अभाव का जीवन जीना ही उनकी मजबूरी बन जाता है। तो आइए दोस्तों इन कुछ विशेष कार्यों के बारे में हम जान लेते हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करने चाहिए। दोस्तों पहला कार्य है कि बिना स्नान किए आपको कभी भी तुलसी माता के पत्र नहीं तोड़ने चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति बिना स्नान किए तुलसी के पत्ते तोड़ता है देवता उसकी पूजा को स्वीकार नहीं करते और माता लक्ष्मी भी उससे रूठ जाती है। तो दोस्तों आपको बिना स्नान किए तुलसी को स्पर्श नहीं करना चाहिए और उसके पत्ते भी नहीं तोड़ने चाहिए। दूसरा कार्य है कि आपको अपने गुरु का हमेशा आदर करना चाहिए और गुरु की पत्नी पर कभी बुरी नजर नहीं रखनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति अपने गुरु का आदर नहीं करता है और गुरु की पत्नी पर बुरी नजर रखता है तो दोस्तों माता महालक्ष्मी उसके धन को हमेशा के लिए खत्म कर देती है। तीसरा कार्य है दोस्तों, जो व्यक्ति बिना नहाए धोए बिना दातुन किए पूजा करता है तो ऐसे व्यक्ति के घर को लक्ष्मी माता छोड़ देती है और देवता भी ऐसे व्यक्ति की पूजा को स्वीकार नहीं करते हैं। अगला कार्य कहा गया है कि हमें कभी आलस नहीं करना चाहिए। आलसी व्यक्ति से लक्ष्मी माता रूठ जाती है, वह चाहे कितनी ही पूजा करता रहे उसको हमेशा अभाव का ही जीवन जीना पड़ता है। दोस्तों जो व्यक्ति अपने घर के सदस्यों के बीच में बिना किसी कारण के भेदभाव करता है तो ऐसे व्यक्ति के घर में भी लक्ष्मी नहीं ठहरती है। तो आपको अपने परिवार के सब सदस्यों के साथ प्रेम से रहना चाहिए। दोस्तों एक विशेष कार्य और है जो कि आपको नहीं करना चाहिए। जब भी आप पूजा कर रहे हैं तो आपको क्रोध नहीं करना चाहिए। क्रोध करने वाले व्यक्ति से लक्ष्मी माता रूठ जाती है।
और क्रोधी व्यक्ति के पूजन को तो देवता भी स्वीकार नहीं करते हैं, इसलिए हमें कभी क्रोध नहीं करना चाहिए। विशेषकर पूजा के टाइम तो बिल्कुल क्रोध ना करें। और जो व्यक्ति शाम के समय वर्जित दिनों में स्त्री के साथ सहवास करता है या फिर दिन में सोता है तो उसके घर भी लक्ष्मी नहीं जाती। और जो व्यक्ति कपट करते हैं, बुरे काम करते हैं, दूसरे के धन को हड़पने का प्रयास करते हैं, ऐसे लोगों के घर में भी लक्ष्मी कभी नहीं ठहरती। तो हमें कभी भी कोई कपट कर्म, चोरी, किसी के धन को हड़पना, ये सब नहीं करना चाहिए। और अंत में दोस्तों एक विशेष कार्य और मैं आप लोगों को बता रही हूँ जो कि शास्त्रों में ही बताया गया है। कभी भी हमें पराये धन और पराई स्त्री पर बुरी नजर नहीं रखनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति ऐसा कार्य करता है तो धन महालक्ष्मी माता की कृपा कभी प्राप्त नहीं कर पाता। तो दोस्तों ये थे कुछ विशेष कार्य जिनको करने से माता महालक्ष्मी रूठ जाती है और हम लोग उनकी कृपा को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तो हमें ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए। इस दिवाली पर आप लोग भी संकल्प कर लीजिएगा कि कभी कोई ऐसा कार्य ना करें जिससे आपके देवी देवता आपसे नाराज हो और माता लक्ष्मी भी आप लोगों पर हमेशा प्रसन्न रहे। दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और आपके लिए ज्ञानवर्धक भी रही होगी। तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि चैनल पर अपलोड होने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखिएगा।